Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं India women versus Australia women ODI world cup match जो ही खेला जाएगा ईडन पार्क ऑकलैंड में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से चेंजेस हो सकते हैं, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, आपको मजा आने वाला है। सो अगर आप लोग नए हैं सो आप हमारे साथ Telegram Channel पर जुड़ जाइए। ये हमारा Telegram Channel है, fantasy fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के, और कोई fantasy fortune के नाम के से पैसे मांगे तो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी। जैसे ही मैंने अभी ये वीडियो बनाई है ग्रैंड लीग के ऊपर, ये वीडियो जरूर देखना, सो आपको बहुत फायदा होगा। इसका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। सो बात करते हैं ग्राउंड की। सो यहाँ पर वेन्यू जो है ईडन पार्क ऑकलैंड में होने वाला है। ये फ्रेश वेन्यू है, मतलब यहाँ पर इस, इस सीजन का, इस वर्ल्ड कप का अभी तक कोई मैच नहीं हुआ है। सो ओवरऑल अगर देखा जाए तो यहाँ पर एक अच्छा बैटिंग ट्रैक देखने को मिलता है और फास्ट बॉलर्स को भी यहाँ पर मदद मिलनी चाहिए क्योंकि फ्रेश विकेट होगा। सो आप फास्ट बॉलर्स पे और अच्छे बैट्समैन पे, बैटर पर जो है फोकस कर सकते हैं। टोटल यहाँ पर 77 मैचेस हुए हैं जिसमें चेजिंग टीम को ज़्यादा एडवांटेज मिला है। 42 टाइम्स जो है वो चेजिंग टीम जीती है और बैटिंग फर्स्ट करते हुए 33 टाइम्स जीती है टीम। एवरेज जो फर्स्ट इनिंग स्कोर रहा है वो है 219, जो काफ़ी कम नजर आता है, लेकिन ये अच्छा ग्राउंड है क्योंकि रिकॉर्ड जो है काफ़ी, जो नंबर है, सैंपल साइज जो है काफ़ी बड़ा है। आ, बात करते हैं, और ये ओवरऑल है, सिर्फ वुमेन मैचेस का नहीं है, ये ओवरऑल है यहाँ पे। और बात करते हैं हाईएस्ट स्कोर की, तो 340 यहां पर बनाए हुए हैं न्यूजीलैंड ने ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट। सो यहां पर आपको जो फोकस करना है वो फास्ट बॉलर्स पर आप कर सकते हो, साथ के साथ जो बैटिंग ऑलराउंडर या बैटर हैं उनके ऊपर आप फोकस कर सकते हैं। इंडिया की तरफ से बात करें सो यहां पर जो है अगर कोई चेंज होता हुआ नजर आ रहा है तो वो टॉप ऑर्डर में इंडिया को करना चाहिए। शेफाली वर्मा जो फॉर्म में नहीं है लेकिन उनको खिलाना चाहिए क्योंकि ये मैच इंडिया के लिए विन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। टूर्नामेंट में अगर बने रहना है सो यहाँ पर ये मैच जो है इंडिया के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सो इंडिया जो है भाटिया की जगह शेफाली वर्मा को खिला सकती है, बाकी कोई खास चेंज होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की। सो यहाँ पर जो एक चेंज हो सकता है वो है डार्सी ब्राउन को टीम ला सकती है सदरलैंड की जगह, आ, बाकी यहाँ पर भी और कोई खास चेंज होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। आप बात करते हैं आज होली सेलिब्रेशन है, सो यहाँ पर Fan2play आपके लिए लाया है 8% एक्स्ट्रा कैश, मतलब आप जो है कोड यूज कर सकते हो एफ टू पी होली, और यहाँ पर आप 100 से जितना भी आप डिपॉजिट कर रहे हो उस पर आप 8% एक्स्ट्रा कैश, ये बोनस नहीं है, ये कैश है जो आप कॉन्टेस्ट में यूज कर सकते हैं। आप ये, आप ये अप्लाई करके डिपॉजिट कर सकते हैं, सिर्फ आज आज के लिए वैलिड है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, रेफर कोड यहाँ का FORTUNE है, उसके थ्रू डाउनलोड कर लेना। सो बात कर लेते हैं India Women की। सो यहाँ पर भाटिया जो है वो ओपन करती हुई नजर आ जाएंगी स्मृति मंधाना के साथ। यहाँ पर शेफाली वर्मा को भी खिलाया जा सकता है। बात करते हैं भाटिया की, सो अभी तक जो है तीन तीन मैच में ठीक ठाक खेली हैं, बहुत ज़्यादा पॉइंट्स नहीं दिए हैं, लेकिन जो लास्ट से लास्ट मैच हुआ था उसमें काफ़ी अटैकिंग क्रिकेट खेल रही थी और आपके लिए एक अच्छी ग्रैंड लीग की चॉइस बन जाती है। शेफाली वर्मा खेलती हैं सो टीम इंडिया के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बट स्मॉल लीग में रिस्की ज़रूर रहने वाली है, सो ग्रैंड लीग में ट्राई उनको भी कर सकते हैं। स्मृति मंधाना अभी तक मोस्टली मैचेस में अच्छा किया है, लास्ट मैच में तिरालीस पॉइंट, उससे पहले एक सौ बासठ पॉइंट भी देकर आ रही हैं। सो टीम के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, लेकिन सामने भी जो है अगर बॉल स्विंग होती है स्टार्टिंग में, सो यहाँ पर मेगन स्कूट और यहाँ पर आ, आपके लिए एलिसा पेरी जो है वो ट्रबल कर सकती हैं, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। मिताली राज को कल फॉर्म में आना होगा, गोस्वामी ने भी बोला है कि बस एक ही नॉक दूर है वो फॉर्म में आने के लिए और इससे अच्छा मैच नहीं हो सकता क्योंकि इंडिया को ज़रूरत है। सो मिताली राज कल के लिए एक ट्रम्प कार्ड पिक आपके लिए साबित हो सकती है। अभी तक सीजन बिल्कुल बेकार रहा है, लेकिन प्लेयर अच्छी हैं और कल के मैच में मुझे लगता है कि मैं उम्मीद कर रहा हूं कि मिताली राज जो है थोड़ा अच्छा कर सकती हैं। दीप्ति शर्मा का भी अभी तक जो है कुछ खास नहीं रहा है, लेकिन अच्छी ऑलराउंडर है, सेकंड डाउन बैटिंग कर रही हैं, इवन वन डाउन भी कुछ मैचेस में आई हैं, प्लस अपने ओवर करती हैं, सो इंपॉर्टेंट चॉइस बन जाती है। स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। हरमनप्रीत कौर दो इनिंग्स बहुत अच्छी खेली हैं। अगर आपको लगता है इंडिया का टॉप ऑर्डर जो है ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट कोलैप्स कर जाएगा, सो आप उस केस पे अपनी टीम में हरमनप्रीत को जरूर रख लेना। ऋचा घोष एक अच्छी डिफरेंशियल चॉइस बन जाएंगी क्योंकि ये खिलाड़ी अच्छी हैं। लोअर ऑर्डर में देखो इनकी बैटिंग आज आने के चांसेस फुल हैं और यहाँ पर विकेट कीपर काफ़ी अच्छी हैं ये। सो अगर आप इनको लेते हो एलिसा हीली के साथ तो आप एक अच्छी डिफरेंशियल पिक आपके लिए बन सकती है। स्नेह राणा की बात करें सो बॉलिंग करती हैं, स्पिन बॉलिंग करती है, प्लस आपको फिफ्थ डाउन बैटिंग करके दे देती है, एक अच्छी ऑलराउंडर है। लास्ट मैच में ज्यादा कुछ नहीं किया, लेकिन उससे पहले 105, उससे पहले 24 और उससे पहले 121, इनके साथ ये रहता है जब चलती हैं तो फिर बहुत ज्यादा पॉइंट्स देती हैं और जब नहीं चलती तो फिर उस मैच में इनके ओवर भी कट जाते हैं और बैटिंग से भी ज्यादा कंट्रीब्यूशन नहीं रहता इनका, यूजुअली ऐसा रहता है। लेकिन ये ऑस्ट्रेलिया के सामने मुझे लगता है एक डिसेंट चॉइस आपके लिए बन जाएगी क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग इन्हें ठीक ठाक मिल सकती है कल के मैच में। पूजा वस्त्राकर हर मैच में यूजुअली पॉइंट देती है, ये बैटिंग भी अच्छी कर लेती हैं लोअर ऑर्डर में। सो अगर इंडिया पहले बॉलिंग करती है सो पूजा वस्त्राकर को आप अपनी टीम में रख सकते हैं। झुलन गोस्वामी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं आ, इंडिया के लिए और बेस्ट बॉलर हैं और यहाँ पर ऑकलैंड में मैच है, मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि इनको अच्छी खासी स्विंग यहाँ पर मिल सकती है, लोअर ऑर्डर में बैटिंग भी करके दे देती है, सो एक इंपॉर्टेंट पिक बन जाती है। मेघना सिंह की बात करें तो मैंने पिछली भी इंडिया के मैच में वीडियो में बोला था कि मेघना सिंह ऐसी खिलाड़ी है जिनको कोई नहीं लेता है और ये ग्रैंड लीग तक विन करा सकती है क्योंकि इन पे ऊपर ध्यान नहीं देता। और आप इनके पिछले दो मैच के पॉइंट्स देख लो, छियानवे पॉइंट्स, इकहत्तर पॉइंट्स, ये काफी अच्छी बॉलर है, स्विंग इन्हें मिलती है और मोस्टली अपने सात आठ ओवर तो करती ही हैं। सो इस मैच में भी इनको ज्यादा लोग नहीं लेंगे स्मॉल लीग में, बट अगेन अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो ये बुरी पिक नहीं है, विकेट्स निकाल लेती हैं।
बात करते हैं गायकवाड़ की। सो काफ़ी अच्छे स्पिनर है, लेकिन अगर पिच रिपोर्ट जो है जैसा मुझे लग रहा है कि फास्ट बॉलर्स को यहाँ पर ज़्यादा मदद मिल सकती है, सो अगर आप चाहो वो पिच रिपोर्ट में आपको सुबह जो है टेलीग्राम पर बता दूंगा कि कौन से विकेट पर ये मैच होने वाला है, सो टेलीग्राम पर जुड़ जाना। सो उस केस में आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, लेकिन ये दस ओवर अपने पूरे डालती हैं और हर मैच में विकेट निकाले हैं, तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्लेयर रहती हैं। ये अगर बात करें टीम के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर की, सो स्मृति मंधाना, मिताली राज, यहाँ पर हरमनप्रीत, दीप्ति शर्मा, गोस्वामी और गायकवाड़ जो है इंडिया की तरफ से इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की। ऑस्ट्रेलिया ऐसी टीम है जो सारे मैचेस जीती हैं और इनके ग्यारह के ग्यारह प्लेयर ना बहुत तगड़े हैं, मतलब कि आठ आठ तो इनके पास बॉलिंग ऑप्शन होते हैं, किसी भी बॉलर के ओवर कर सकते हैं और सारी बैटिंग जो है एंड तक कर लेते हैं, मतलब एंड में भी काफ़ी अच्छी बैटिंग इनके पास है। सो ओवरऑल एक बहुत ही तगड़ी टीम है और इंडिया को जीतना है ना तो कल बहुत ज़्यादा तगड़ा गेम खेलना होगा। ओपन करेंगी रेचल हेन्स जो हर मैच में पॉइंट्स दे रही हैं, तो एक सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस स्मॉल लीग में बन जाती हैं। बात करते हैं एलिसा हीली, इनका रिकॉर्ड ना इंडिया के अगेंस्ट बहुत अच्छा है, सो ये आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी कैप्टन बन जाएंगी। और अगर आप रिस्क लेना चाहते हो जो इस मैच में आपको लेना पड़ेगा, क्योंकि ये वो मैच है जिसमें आपको अपोनेंट की अलग अलग टीम देखने को मिलेगी, क्योंकि ऑप्शन ही बहुत ज़्यादा हैं। सो अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो आप हीली को भी स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। मेग लैनिंग कल के लिए ट्रम्प कार्ड पिक हो सकती है क्योंकि इनका सिलेक्शन काफ़ी कम है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया टीम की बेस्ट बैटर है, इवन वर्ल्ड में भी one of the best batter ये हैं। पिछले दो मैच अच्छे नहीं गए हैं जिसके चलते इनका सिलेक्शन काफ़ी कम हो गया है, लेकिन यहाँ पर ग्रैंड लीग के लिए तो कैप्टन की बहुत अच्छी चॉइस रहेगी, स्पेशली अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है और स्मॉल लीग में भी एक आपके लिए अच्छी डिफरेंशियल खिलाड़ी बन जाएंगी। बात करते हैं एलिसा पीरी की, सेकंड डाउन बैटिंग कर रही है और मोस्टली जो है ना पाँच छः ओवर जो है अपफ्रंट डालेंगी, ठीक है। और अगर वहां पर इन्हें विकेट मिल जाते हैं, अगर आपको लगता है इंडिया के स्टार्टिंग में विकेट गिरते हैं, सो पेरी जो है वो आपके लिए बेस्ट चॉइस बन जाएगी स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की। अगर इनको पाँच छः ओवर इनके टैकल हो गए तो आ, फिर ये शायद हो सकता है इनसे पूरे ओवर ना कराए जाएं, क्योंकि इनके पास बॉलिंग ऑप्शन बहुत ज़्यादा है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। लेकिन सेकंड डाउन बैटिंग कर रही है, प्लस आपको यहाँ पर आपको बॉलिंग करके दे रही है, सो कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस रहेगी, काफ़ी लोग इनको कैप्टन करने वाले हैं। बेथ मूनी की बात करें, हर मैच में पॉइंट्स दिए हैं बट स्टिल सिलेक्शन कम है क्योंकि बैटिंग डाउन काफी इनका नीचे आता है, थर्ड डाउन बैटिंग करती हैं, लेकिन अच्छी डिफरेंशियल खिलाड़ी है, ग्रैंड लीग में ज्यादा रिकमेंड मैं इन्हें करूंगा। मैगराथ की बात करें, अगर यहां पर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है तो मैगराथ आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की स्मॉल लीग में बहुत अच्छी चॉइस बन जाएंगी। लोअर ऑर्डर में आपको रन बना के देती हैं, विकेट्स निकाल के देती हैं, सो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहती हैं। गार्डनर की बात करें, दो मैच खेली हैं और दोनों मैच में इन्होंने विकेट्स निकाले हैं, एक सौ ग्यारह पॉइंट, एक सौ चौदह पॉइंट, काफी अच्छी ऑलराउंडर है जो लोअर ऑर्डर में अच्छे हिट्स लगा के देती हैं, प्लस आपको जो है बॉलिंग से भी कंट्रीब्यूशन देती है। सो काफ़ी कुछ डिपेंड करेगा विकेट के ऊपर। वैसे जो है अगर फ्रेश विकेट मिलता है जो मिलना चाहिए, क्योंकि यहाँ भी मैच नहीं हुआ है, तो हो सकता है कि स्पिनर का रोल उतना ना रहे जैसा आजकल आप देख रहे हो। जैसे आज के मैच में हमने स्टेफानी टेलर को वाइस कैप्टन क्यों किया था, इसलिए किया था क्योंकि बे ओवल में वो मैच था और स्पिनर वहां पर चल रहे हैं लगातार, इसी वजह से उनको वाइस कैप्टन बनाया और वो तीन विकेट ले गई, जबकि इतनी कुछ खास पिछले कुछ मैचेस में वो बॉलिंग भी नहीं कर रही थी। सो यही छोटी छोटी चीजें हैं जो आपके लिए मैटर कर जाती हैं। सो अगर यहां पर फास्ट बॉलर का विकेट रहता है सो गार्डनर जो है उनको उतने ओवर शायद नहीं मिलेंगे। जेस जोनासन की बात करें, टीम की one of the best bowler हैं, अभी तक तीन मैच खेली हैं और तीन मैच में डिसेंट पॉइंट्स इन्होंने दिए हैं, पिछले बहत्तर, एक में आठ और एक में बासठ। सो इंपॉर्टेंट रहेंगी, लेकिन इनका ये है कि यार इनके पास है देखो स्पिनर भी अलाना किंग है, जोनासन है, गार्डनर है। सो यहाँ पर ना ओवर किसी के भी कट जाते हैं, मतलब किंग ने पहले दो मैच में इतनी अच्छी बॉलिंग करी थी, तीसरे मैच में उन्हें एक भी ओवर दिया ही नहीं गया था। सो ये जो है ना, इसलिए ऑस्ट्रेलिया का मैच जो है वो हल्का रिस्की हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर इतने सारे बॉलिंग ऑप्शन रहते हैं कि किसी के भी ओवर यहाँ पर डिडक्ट हो सकते हैं, लेकिन जेस जोनासन टीम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी। एलेना किंग पहले दो मैच में जिस तरीके से बॉलिंग करी थी सो लग रहा था यार ये बॉलिंग बहुत अच्छी कर रहे हैं, बट ऑस्ट्रेलिया ने एकदम सरप्राइज करके तीसरे मैच में बॉलिंग ही नहीं दी और चौथे मैच में इनको विकेट नहीं मिला है। लेकिन ये अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर बन जाएंगी, रिस्क रहेगा क्योंकि अगर आपने लिया और पता चला ऑस्ट्रेलिया ने बॉलिंग ही ना कराई फिर क्या होगा, लेकिन ये मोस्टली मैचेस में अपने कोटा के ओवर पूरे करती हैं। सो इस चीज़ का भी आपने ध्यान रखना है, एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर आपके लिए बन जाएंगी। मेगन स्कूट मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है, सिलेक्शन काफ़ी कम है, अच्छी ट्रम्प कार्ड पिक साबित हो सकती हैं, टॉप ऑर्डर को डिस्टर्ब कर सकती हैं, तंग कर सकती हैं इंडिया के। हर मैच में मोस्टली एक एक विकेट ले जाती हैं और आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी चॉइस रहेगी क्योंकि फ्रेश विकेट है, तो वहां पर स्कूट को जो है मदद मिल सकती है और आपके लिए ग्रैंड लीग में अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस बन जाएंगी। यहाँ पर डार्सी ब्राउन खेल सकती हैं मैच, अगर खेलती हैं तो आपके लिए एट क्रेडिट में एक अच्छी पिक बन जाएंगी। लास्ट मैच जो इन्होंने खेला था उसमें तीन विकेट निकाल के आ रही हैं। सदरलैंड की बात करें, सदरलैंड की फॉर्म कुछ ज़्यादा खास नहीं है, प्लेयर अच्छी हैं, लेकिन मैं ग्रैंड लीग में रिकमेंड करूंगा क्योंकि रिसेंट फॉर्म उतना आ, खास नहीं जा रहा है। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें तो इनका टॉप फोर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हीली, हेन्स, मेग लैनिंग, यहाँ पर एलिसा पेरी, ताइला मैग्राथ और गार्डनर जो है इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं टीम के। वैसे यहाँ पर इन ऑस्ट्रेलिया की एक इकलौती ऐसी टीम है वुमेन्स के मैच में जहाँ पर ग्यारह के ग्यारह मैच विनर्स ये खिलाती है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है। बात करते हैं small league captain vice captain की, सो एलिसा पेरी, ताइला मैग्राथ, दीप्ति शर्मा और यहाँ पर हीली जो है स्मॉल लीग में आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। इवन हेन्स भी अच्छी ऑप्शन बन के आती हैं। अब बात करते हैं grand league captain vice captain की, सो मेग लैनिंग और यहाँ पर मिताली राज, बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन ये रहेगा। और मेग लैनिंग स्पेशली अगर ऑस्ट्रेलिया की पहले बैटिंग आती है, और मेगन स्कूट भी एक अच्छी ऑप्शन रहेगी अगर ऑस्ट्रेलिया की पहले बॉलिंग आती है। सो चलिए चलते हैं अब dream11 team की तरफ, वहां पर टीम क्रिएट करते हैं।
तो यहाँ पर इस मैच में हाई क्रेडिट की प्रॉब्लम आने वाली है। सो ये वाला जो मैच है मैं ये सजेस्ट करूँगा कि आप बहुत ज़्यादा हाई इन्वेस्ट ना करें और ग्रैंड लीग पर ज़्यादा ध्यान आपने देना है। आप मल्टीपल टीम्स भी लगा सकते हैं, स्मॉल लीग में हाई इन्वेस्ट नहीं करना है, बाकी आपके अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। आप बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की तरफ से। सो हीली, हम पहले जो है ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर को पिक कर लेते हैं, फिर इंडिया के प्लेयर को पिक करेंगे। सो विकेट कीपिंग सेक्शन में हीली है और घोष है, मैंने यहाँ पर हीली के साथ मैं गया हूँ। बैटिंग सेक्शन से जो एक प्लेयर लेनी ही लेनी है वो है हेन्स, जिनके साथ मैं जाऊंगा, और यहाँ पर मेग लैनिंग को भी मैं लेकर जाऊंगा, स्पेशली ऑस्ट्रेलिया अगर पहले बैटिंग करती है तो, ठीक है। सो यहाँ पर मेग लैनिंग मेरे पास आ गई है, हेन्स मेरे पास आ गई हैं। यहाँ पर जो दो प्लेयर मेरे पास ऑलराउंडर सेक्शन में आएंगी वो है एलिसा पीरी और यहाँ पर जो है ताहिला मैग्राथ जो है मेरे पास आ जाएंगी। और यहाँ पर बॉलिंग से मैं मेगन स्कूट के साथ गया हूँ। सो ये जो छः खिलाड़ी हैं ये आपकी टीम में मेरे हिसाब से होनी चाहिए और टीम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। यहाँ पर आप जो है गार्डनर के साथ भी जा सकते हैं। सो अभी अब लेते अब चलते हैं इंडिया की तरफ। सो यहाँ पर मैंने बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर गोस्वामी के साथ मैं यहाँ पर जा रहा हूँ और यहाँ पर गायकवाड़ को भी ले सकते हैं, वस्त्राकर को भी ले सकते हैं। और बैटिंग सेक्शन में आते हैं, अगर यहाँ पर स्मृति मंधाना इंपॉर्टेंट है, कोर इंपॉर्टेंट है इंडिया की तरफ से, लेकिन मैं इस मैच में एक डिफरेंशियल खिलाड़ी मिताली राज के साथ जाऊँगा। उम्मीद है कल कैप्टन नॉक खेल जाएँ, लेकिन अगर आप चाहें तो इनकी जगह आप दूसरे प्लेयर को भी प्रेफरेंस दे सकते हैं। अब हमारे पास जो है क्रेडिट का इशू आ चुका है। सो यहाँ पर अब अगर आप स्मृति मंधाना को लेते हैं सो यहाँ पर आपके पास दो प्लेयर आपको एट क्रेडिट में लेनी होंगी। सो उस केस में आप यहाँ पर मेघना सिंह और अगर यहाँ पर ब्राउन खेल जाती हैं सदरलैंड, सो इनके साथ जा सकते हैं। सो ये कॉम्बिनेशन बन जाता है। लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ, मैं जो है इस मैच में एक रिस्क लेकर जाऊंगा, वो है आ, मंदना को ड्रॉप करूंगा और यहां पर मैं उस केस में दीप्ति शर्मा जो टीम में होनी चाहिए इंडिया की तरफ से उनको लूंगा। अब दीप्ति शर्मा को लेते ही ना अगर हम मंदना लेते हैं तो क्रेडिट ही नहीं बचेगा, इस चीज़ का रहेगा इस मैच में। जैसा मैंने बताया क्रेडिट इशू काफ़ी ज़्यादा है और दीप्ति शर्मा को मैं ड्रॉप नहीं करूंगा, इवन दो रिसेंट फॉर्म जो है बहुत अच्छा नहीं रहा है, बट एक अच्छी ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से कॉन्ट्रीब्यूशन कर, आ, करती हैं। यहाँ पर मैंने स्नेह राणा को भी अपनी टीम में रख लिया है। सो हमारे पास एट एंड हाफ क्रेडिट बच रहे हैं। सो उस केस में यहाँ पर आप चाहें तो स्नेह राणा की जगह गार्डनर को भी अपनी टीम में रख सकते हैं, लेकिन अभी के लिए मैंने स्नेह राणा को रखा है। लेकिन अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है तो मैं गार्डनर को अपनी टीम में रख सकता हूं। एक अब हमारे पास एट एंड हाफ क्रेडिट का ऑप्शन आ रहा है। सो उस केस में जोनेसन है, वस्त्राकर है, यहाँ पर एलाना किंग है और मेघना सिंह है। सो अभी के लिए मैंने यहाँ पर जो है वस्त्राकर के साथ गया हूँ। सो ये जो है मेरी स्मॉल लीग की टीम बन रही है। इसमें दो एक से दो चेंजेस हो सकते हैं depending upon toss and pitch condition. So उसके लिए फाइनल जो टीम है आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं। सो मैं जो है कैप्टन जो है इस मैच में ताहिला मैग्राथ को रख रहा हूं। मैं कंसिडर कर रहा हूं ऑस्ट्रेलिया की पहले बैटिंग आती है, सो उसके इसमें मैग्राथ मेरी कैप्टन रहेंगी और वाइस कैप्टन जो है मैंने एलिसा पीरी को रखा है। यहाँ पर हीली भी काफी अच्छी ऑप्शन है, इवन मेग लैनिंग भी एक अच्छी ऑप्शन आपके लिए बन जाती है। सो ये कुछ मेरी टीम रहने वाली है। स्मॉल लीग की। ग्रैंड लीग की टीम्स की बात कर लेते हैं। सो उससे पहले मैं आपको Fan2play- ऐप की टीम दिखा देता हूं जहां पर कोई क्रेडिट का इशू नहीं आ रहा है।
सो, यहाँ पर Fan2play- app में मैं यहाँ पर स्मृति मंधाना को ले पाया हूँ क्योंकि यहाँ पर दो बॉलर ले सकते हैं दो बॉलर या दो बैट्समैन के साथ जा सकते हैं। सो, यहाँ की मेरी ये टीम रहने वाली है। अगेन कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने सेम रखा है बस यहाँ पर स्मृति मंधाना को मैं ईजिली ले पाया हूँ। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में FORTUNE रेफर कोड है। आईपीएल में भी काफ़ी अच्छे ऑप्शन ऑफर आने वाले हैं। सो डाउनलोड कर लो लिंक डिस्क्रिप्शन में रेफर कोड इसका FORTUNE है। बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो, यहाँ पर ग्रैंड लीग टीम्स की बात कर लेते हैं। सो, दो टीम मैंने आपके लिए अभी बनाई है। सो, एक टीम बनाई है आउट एंड आउट ये जो है ऑस्ट्रेलिया के फेवर में बनाई है और ये टीम आपके लिए बेस्ट काम करेगी अगर ऑस्ट्रेलिया की पहले बॉलिंग आती है। सो उस केस में मैंने पांच बॉलर ऑस्ट्रेलिया के ले लिए हैं। यहाँ पर मैगरात और पेरी जो है वो ऑलराउंडर है लेकिन बॉलिंग अच्छी खासी कर लेती हैं सो उनको भी रखा है। और यहाँ पर जोनेसन स्कूट और एलाना किंग को रखा है। और कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने ओपनर्स को ही बनाया है एलिसा हीली और हेन्स तो इनको मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन रखा है। सो ये जो है मेरी टीम नंबर वन है ग्रैंड लीग की। आ, बात करते हैं टीम टू की। ये जो है इसमें मैंने दोनों टीम की कैप्टन जो है मैगलैनिंग और यहाँ पर मिताली राज इनको कैप्टन वाइस कैप्टन रखा है। गार्डनर को लिया है स्मृति मंधाना इस टीम में आ गई हैं। यहाँ पर मेघना सिंह और यहाँ पर दीप्ति शर्मा को भी मैंने रखा है। सो इसी तरीके से आप मल्टीपल टीम्स बना सकते हैं और अगर आपको सेम टीम पसंद आ रही है तो सेम टीम के साथ भी जा सकते हैं। सो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से कल के लिए बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस क्या होने वाली है और इंडिया की तरफ से कल कौन बेस्ट परफॉर्म करने वाला है। सो कमेंट करके ज़रूर बताना और साथ के साथ जुड़ जाना Telegram Channel पर Fantasy Fortune के साथ। लिंक डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Thank you guys.